अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं कोई न्यूज़ नहीं शेयर करने वाला हूं, बल्कि कुछ लोगों की समस्याओं का हल लेकर के आया हूं। क्योंकि बहुत से लोगों का कमेंट रहता है कि भाई वो एग्जिट जाना चाहते हैं, उनकी कंपनी, उनका कफील उनको एग्जिट नहीं छोड़ रहा है, दो साल हो गया है, तीन साल, चार साल, इतने इतने दिन तक हो गए हैं। तो इस पर मैंने सोचा कि न्यूज़ के अलावा अलग से इस पर वीडियो बनानी पड़ेगी, क्योंकि ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी अगर मैं इसको न्यूज़ में शामिल करूंगा तो। तो आगे की जानकारी शेयर करने से पहले आप लोगों को बता दूं कि देखिए, Jawazat की तरफ से जो भी अपडेट आती है Jawazat के ट्विटर हैंडल पर, वो जानकारी तो सही होती है, लेकिन इसके अलावा भी कुछ और जानकारी होती है जिसे Jawazat किसी को भी ट्विटर हैंडल पर नहीं बताता है। इसके लिए Jawazat से जुड़े लोगों से बात करनी पड़ती है, इन सब चीज़ों के बारे में उनसे जानना पड़ता है, फिर जाके मालूम पड़ता है कि हाँ, इसमें इस इस तरह के भी समाधान हैं। तो बहुत से लोगों का ये सवाल रहता है कि भाई मेरा saudi arabia के अंदर कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो गया है, तीन साल हो गया है, चार साल हो गया है, मेरा कफील मुझे एग्जिट नहीं दे रहा है, मुझे अपने मुल्क नहीं जाने दे रहा है। तो ऐसे लोग बिना अपने कफील के परमिशन के, बिना अपने कफील को बताए saudi arabia से बाकायदा एग्जिट लगवा कर जा सकते हैं और फिर दूसरे वीज़े पर saudi arabia के अंदर कभी भी आ भी सकते हैं। लेकिन इसमें यह मत समझना कि आपके कफील को पता नहीं चलेगा, उसको मालूम पड़ जाएगा कि हाँ आपका एग्जिट लग चुका है, आप जाने वाले हैं, फिर भी वो आपके ख़िलाफ़ कुछ भी नहीं कर सकता है। उसे एग्ज़िट लगने के बाद का जो टाइम मिलता है उसके अंदर आपको भेजना ही पड़ेगा, अगर नहीं भेजेगा तो उसके ऊपर फाइन लग जाएगा। तो ये चीज़ होगी कैसे, पहले ये जान लीजिए। देखिए, अगर आपके पास iqama है लेकिन वो एक्सपायर हो चुका है, एक साल हो गया, दो साल हो गया, तीन साल हो गया, इससे कोई मतलब नहीं है। बहरहाल आपके पास iqama है और आपके ऊपर किसी भी तरह का कोई केस ना हो, यानी हरूब वगैरह ना लगा हो या कोई मतलूब वाला मामला आपके ऊपर ना हो, आप वांटेड ना हो, तो ऐसे कंडीशन में आप अपने कफील के पास से रहकर ही अपना खुरूज निहाई लगवा सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, आपको चुपचाप अकेले किसी को साथ में नहीं लेना है, maktab al amal चले जाना है। वहाँ पर जब आप जाएंगे तो वहाँ कई काउंटर होते हैं, उनमें से किसी भी काउंटर पर आप चले जाइए, अपना iqama दीजिए और बोलिए मुझे final exit जाना है। तो वो Jawazat का जो ऑफिसर होगा वो आपसे एक ही सवाल करेगा कि क्या आपने अपने कंपनी को, अपने कफील को इससे पहले खुरूज जाने का या छुट्टी जाने का, एग्ज़िट जाने का पेपर दिया है या नहीं दिया है। तो वहाँ पर आपको कह देना है हाँ मैंने दिया है, उसका प्रूफ वो लोग नहीं मांगेंगे, बस इतना आपको कह देना है।
इतना करने के बाद वो लोग क्या करते हैं, आपका iqama लेते हैं और बाकायदा एक फॉर्म फिलअप करते हैं, उसके ऊपर आपका अंगूठा लेते हैं। उसके बाद में वो आपको एक छोटा सा पेपर दे देगा, उस पर एक नंबर लिख के देने के बाद वो आपको फिर बोलेगा कि एक महीने के बाद आप आ जाइए। उस एक महीने के बीच में ये लोग चेक करते हैं कि आपके ऊपर कोई केस नहीं है या आप पर कोई जो है मतलूब वाला मामला तो नहीं है। एक महीने के बाद जब फिर आप वापस जाएंगे तो वो आपसे वही पेपर ले लेगा और उस पेपर पर एक और नंबर लिख देगा जो कि maktab al amal के सिस्टम में अपडेट हो चुका होगा। तो एक नंबर आपको लिख के देगा। अब वो पेपर आपको दूसरे दिन या तीसरे दिन या उसी दिन अगर टाइम है, सुबह का टाइम है नौ बजे तक, तो आप उस पेपर को लेकर के tarheel सेंटर चले जाइए। ये हर शहर में रहता है, जिसको deportation Centre बोलते हैं। डरने वाली बात नहीं है, मेरी बात को आप ध्यान से सुनिएगा। तो वो पेपर, अपना iqama और अपना पासपोर्ट ले करके tarheel सेंटर आप चले जाइए। वहां जब अंदर जाएंगे तो वहां पर एक ऑफिसर रहेगा बाहर, वो आपसे ये तीनों चीज़ें ले लेगा और थोड़ी देर में पंद्रह बीस पच्चीस मिनट में या आधा घंटा लग सकता है अगर भीड़ ज़्यादा रहेगी तो, आपकी मोबाइल पर खुरूज निहाई का मैसेज आ जाएगा। उसके बाद में वो बाहर आकर के आपको आपका पासपोर्ट वापस दे देगा, सिर्फ पासपोर्ट वापस देगा, ना iqama देगा और ना ही जो पेपर था वो देगा। हो सकता है वहां पर वो ऑफिसर आपको सिर्फ पंद्रह दिन बोले कि इस पंद्रह दिन के अंदर आपको निकल जाना है, लेकिन जो आपके पास में मैसेज आएगा उसमें एक नंबर रहेगा, उस नंबर से आप अपने वीज़े की वैलिडिटी ऑनलाइन चेक कर सकते हैं, जिसमें उनसठ दिन का आपको टाइम मिलेगा। भले ही वो लोग वहां से पंद्रह दिन बोलें, लेकिन आपका जो वीज़ा रहेगा वो उनसठ दिन तक रहेगा कि उनसठ दिन के अंदर आपको निकल जाना है। ये मैं हवा हवाई बात नहीं कर रहा हूं, इसको मैं प्रैक्टिकली लोगों के साथ में जा करके सब कुछ करवा के देखने के बाद में फिर मैं ये वीडियो बना रहा हूं। और जैसे ही आपका एग्जिट लगेगा फौरन आपके कफील को पता चल जाएगा कि हाँ आपका final exit लग चुका है। अब वहां पर आपका कफील आपका final exit कैंसिल नहीं करवा सकता है, आपको उसे भेजना ही पड़ेगा। अब यहाँ पर आपके साथ में एक प्रॉब्लम हो सकती है कि यहाँ पर अगर आपका कफील आपको एक टिकट नहीं देता है तो एक टिकट आपको अपना खुद खरीदना पड़ेगा। और इस तरीके से जब आप जाएंगे तो आप कभी भी दूसरे वीज़े पर saudi arabia के अंदर काम करने के लिए आ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो इस वीडियो को और भी दूसरे लोगों के साथ में शेयर ज़रूर करना, क्योंकि हो सकता है इससे और भी किसी का भला हो जाए। और ये चीज़ प्रैक्टिकली मैंने करके देखी है, जिसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ। ये किसी से सुन के या कहीं से पढ़ के मैं नहीं बता रहा हूँ, प्रैक्टिकली करके लोगों के साथ में जाके करवा के देखने के बाद में मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। देखिए, इस तरह की जानकारी आपको Jawazat के ट्विटर हैंडल से नहीं मिलेगी। इसके पीछे भी कई तरीके की जानकारी मुझे पता है जो आपको Jawazat से पूछने पर पता नहीं चलेगा, जिसके बारे में मैं आगे आपको दूसरी वीडियो के जरिए बताता रहूंगा। और इस तरीके का खुरूज निहाई आपके सिवा आपका कफील भी लगवा सकता है, उसका तरीकेकार दूसरा है।
आपका कफील अगर चाहे कि मेरे वर्कर का iqama expire है फिर भी मैं इसका खुरूज निहाई लगा दूं, ये चीज़ अगर आप Jawazat से पूछेंगे, उस, उसके ट्विटर हैंडल पर पूछेंगे तो पता नहीं चलेगा, वो लोग नहीं बताएंगे। वो लोग वो लोग एक ही बात बताएंगे कि आपको एग्जिट जाने के लिए आपका इकामे का वैलिड होना ज़रूरी है, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। इसके पीछे भी कई तरीके हैं जो लीगल तरीके हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो अगर जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे जरूर सिलेक्ट कर लीजिए, जिससे आपको हमारी आने वाली और भी दूसरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। क्योंकि saudi arabia के अंदर काम कर रहे गैर मुल्कियों से जुड़ी जितनी भी ज़रूरी खबरें होती हैं वो मैं डेली अपने इस चैनल पर वीडियो के जरिए लाते रहता हूँ। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।